ये वीडियो उनके लिए जिनके 10 अप्रैल से पेपर स्टार्ट होने वाले हैं। अभी Admit Card आ चुके हैं, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर है, उसमें सुबह आ भी गया था आर्टिकल की न्यूज़ आज शाम से होने आप डाउनलोड कर पाओगे, तो अभी आ गए हैं। हालांकि अभी बस फर्स्ट ईयर के आए हैं, ठीक है। तो ऐसे में कुछ सवाल हैं जिनके आ गए हैं, जिनके नहीं आए हैं, उन सभी के लिए कुछ सवाल हैं। तो इस वीडियो में थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे एग्ज़ाम के बारे में ही आपके। सबसे पहला जो सवाल है वो है Admit Card आ गया है। बच्चे पूछ रहे हैं कि Admit Card आ गया है, क्योंकि सभी बच्चों के Admit Card नहीं निकल रहे हैं, बस फर्स्ट ईयर के निकल रहे हैं। हमने कुछ Admit Card निकाल के देखे हैं, सेकंड ईयर के नहीं निकल रहे, बस फर्स्ट ईयर के निकल रहे हैं। तो Admit Card आ गए हैं, अगर आपका नहीं आया है तो आप परेशान ना हों। तो आपका सवाल है अगला कि मेरा Admit Card नहीं निकल रहा है, तो अगर नहीं निकल रहा है तो भाई देखो 10 तारीख से पेपर स्टार्ट है, एक दो दिन में आपका भी आ जाएगा, शायद हो सके कि कल ही आपका आ जाए, तो आप देखते रहो। Admit Card कैसे निकालें, अभी कुछ बच्चे बोलेंगे कि Admit Card कैसे निकालें, हमारे पास हमारा फॉर्म नंबर नहीं है। तो आपको जानकारी के लिए बता दें कि जो आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भरा था, अभी भरे गए हैं जल्दी में ही, जिनके बाद आपने डॉक्यूमेंट जो था कॉलेज में जमा करके आए थे आप, तो फॉर्म नंबर कुछ इस टाइप से था, 200 करके कुछ लिखा था, 200 उसके बाद 45 या 6 अंक थे, मतलब 200 के बाद 6 अंक थे, ठीक है। तो ये था। तो इसके लिए आपको बस लास्ट के चार अंक छः अंक डालने पड़ेंगे, जीरो वगैरह कुछ मत डालो वहाँ पे। ये मत देखो कि 20 लिखा हुआ है, जीरो डाल के आप डालोगे, आप कुछ भी मत लिखो, आप लास्ट के छः अंक डालो, ठीक है। तो इससे आपका जो है Admit Card निकल जाएगा। अगर फॉर्म नंबर आपके पास नहीं है तो हमारी website है online form info dot com, हम लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन में। जब आप उस पर जाओगे तो यहाँ पे कुछ लिंक है, जैसे कि डाउनलोड Admit Card, इस पर क्लिक करोगे तो आपसे सीधा फॉर्म नंबर मांगेगा, जहाँ पे छः अंक डालने हैं आपको। नीचे है चेक योर फॉर्म स्टेटस, आप अपना फॉर्म स्टेटस देख सकते हो। और फाइंड योर फॉर्म नंबर, अगर आपका पास फॉर्म नंबर नहीं है तो यहाँ से आप फॉर्म नंबर देख सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं फॉर्म नंबर की। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो इस तरीके से आता है ये लिखा हुआ। कॉलेज भरना है आपको, किस कॉलेज में आपने फॉर्म जमा करा है, कोर्स आता है किस कोर्स के लिए जमा करा है, आपका जेंडर और कैंडिडेट नेम। कैंडिडेट नेम में ध्यान रखना, आप कोई भी हो, कैफ़े वाले हो या फिर आप अपना ही देख रहे हो, अगर आपका नाम सचिन कुमार शर्मा है तो सचिन डालना, क्योंकि सचिन डालोगे तो ज़्यादा रिजल्ट आएंगे, सचिन कुमार शर्मा से कम रिजल्ट आते हैं, ठीक है। अगर मान के चलो लड़की है कोई, सबसे ज़्यादा दिक्कत कैफ़े पे ये आती है, मान के चलो हमारे पास कोई लड़की आई और उसने अपना नाम जो बताया, दसवीं की मार्कशीट उसने दी, उसमें लिखना नाम उसका Kumari Madhu, K M space M A D H U, हमने अगर डाल दिया तो सोर्ट हो जाते हैं रिजल्ट उतने ही। अगर हम खाली मधु डालेंगे तो उसमें कुमारी मधु भी आएगा और मधु भी आएगा, ठीक है ना। तो ऐसे करके ज़्यादा रिजल्ट आते हैं। तो एक सिंगल नाम डालना जो मेन होता है, ठीक है। ये गलती करते हैं बहुत से बच्चे, जैसे कि हमने यहाँ पे भरा कि हमारा कॉलेज है N R E C, B A first year male और सचिन डाला बस खाली, बाकी कुछ नहीं डाला। कैप्चर डाल के जो कोड बराबर में था सर्च करा। अगर हम ऐसा करेंगे तो सारे नाम आएंगे, सचिन कुमार, सचिन चौधरी, सचिन रावत, सचिन, सचिन कुमार शर्मा।
ठीक है ना। तो ये सारे सारे आ गए। तो आगे इसके फॉर्म नंबर लिखे हुए हैं। आगे लिख रहा है दो सौ, दो सौ में जो शुरू के दो डिजिट होते हैं बीस, वो होता है ईयर। उससे पता चलता है कि ये कौन से ईयर का Admit Card है। अगर ये 2019 का Admit Card होता तो इस फॉर्म नंबर होता तो उस पर आधा लिखा हुआ वन नाइन ज़ीरो उन्नीस। अगर ये एक सौ अस्सी आता लिखा हुआ तो इसका मतलब 2018 का Admit Card है वो, वो फॉर्म नंबर। 200 लिख रहा है क्योंकि 2020 है ये, तो इसलिए 20 आ रहा है। अगले साल जो आएगा वो आएगा 21, ठीक है ना। तो ये इसलिए शुरू के तीन नहीं डाले जाते, लास्ट के छः अंक होते हैं आपके रियल फॉर्म नंबर, ठीक है। अब क्या अब एग्ज़ाम 10 अप्रैल से ही होंगे? तो भाई इसके लिए आपको हमने दिखाया था कि 8 तारीख को दोपहर तीन बजे, शाम तीन बजे तो आपकी इनकी मीटिंग होगी यूनिवर्सिटी में, ठीक है ना। जो आसपास के एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, जो यूनिवर्सिटी से एफिलिएट करते हैं, उनकी मीटिंग होगी। वहाँ पे डिसीजन लिया जाएगा कि कैसे एग्ज़ाम कराने हैं, ठीक है, क्योंकि कोरोना के केसेस वगैरह बढ़ रहे हैं। बाकी क्या स्थिति रहती है उस टाइम पे, क्योंकि टाइम का भी कुछ नहीं पता है। लास्ट 24 घंटे में एक लाख से ज़्यादा केस आए हैं और आने वाले तीन दिन में क्या हालात रहेंगे कुछ पता नहीं है, ठीक है ना। बाकी एक चीज़ अगर हम अपनी तरफ से बताएं तो ऐसा है, यहाँ से जो वैक्सीन वगैरह थी वो विदेश, विदेशों में पहुँची हुई है, ठीक है। अगर यहीं पे हालात कंट्रोल में नहीं हुए तो बाहर से कोई क्या बोलेगा। न्यूज़ तो क्योंकि हर जगह चलती है, वो बोलेंगे कि इन पे अपने तो संभल नहीं रहे, इन्होंने कैसी न्यूज़पेपर, कैसी हमें मतलब वैक्सीन वगैरह दी है। तो इसका जो है एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है मेरे हिसाब से, मेरी अलग से ओपिनियन है ये, ठीक है ना। तो ऐसे में थोड़ा सा अगर कुछ चलेगा, ये थोड़ी सी लहर जो आएगी, ये बताना कि दूसरी लहर और ज़्यादा परेशानी कर सकती है। तो जैसे ये लहर चल रही है, इसे साथ के साथ ही ना निपटाया तो इंडिया का जो है वो नाम ख़राब हो सकता है बाहर विदेशों में, क्योंकि बहुत सारी जो है बाहर डोज भेजी गई हैं। और ये भी सुनने में आ रहा है कि जिसको वैक्सीन लग रही है उन्हें भी जो है कोरोना वायरस वगैरह हो रहा है, ऐसा कुछ सुनने में आया है, ठीक है ना। क्योंकि चलो जो भी है वो चीज़ अलग मैटर हो गया, मतलब कुल मिला के ये है कि ये जो है इस टाइम पे जो भी ये मैटर चल रहा है कोरोना वायरस वगैरह का, ये होते ही स्टार्ट जैसे हुआ इसे तुरंत ही रोकना पड़ेगा। उसके लिए जो भी कदम वो उठाएं वो चीज़ सही है। लेकिन पिछली बार बहुत हंगामा हुआ, चलो वो तो सही है कि बहुत से बच्चे पक्ष में रहते हैं कि भाई पेपर ना हो, लेकिन बहुत से बच्चे इस पक्ष में भी रहते हैं कि पेपर ज़रूरी होने चाहिए, ठीक है। हमने बहुत साल पूरे साल मेहनत करी है, तो ऐसे भी बच्चे बहुत हैं। अगर हम यहीं पे कमेंट करके पूछें आपसे कि कौन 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 पे बच्चा चाहता है कि पेपर हो, तो कम से कम sixty five seventy five percent तो बच्चे बोलेंगे कि प्रमोट हो जाएं, ट्वेंटी फाइव परसेंट ये बोलेंगे कि भाई हमें पेपर देने हैं, हमने पूरे साल मेहनत करी है, हम पेपर देंगे, पिछले साल भी ऐसे ही हुए थे। तो ऐसे होता है और सही बात है उनकी, कोई गलत बात नहीं है, ठीक है ना। तो आठ अप्रैल को दोपहर तीन बजे, ये मतलब शाम तीन बजे ये मीटिंग वगैरह होगी, इसमें सारा का सारा क्लियर कर दिया जाएगा कि क्या स्थिति है, किस तरीके से एग्ज़ाम कराए जाएंगे, जो भी है टोटल हम शाम को सात आठ बजे के आसपास तक वीडियो डाल देंगे, वहाँ से सारी की सारी अपडेट लेके कि क्या उस मीटिंग वगैरह में हुआ है।
ठीक है। इसके अलावा जिनका Admit Card नहीं निकल रहा है उनका कब से निकलना शुरू हो जाएगा। दस तारीख से पेपर हैं, एक या दो दिन पहले तक Admit Card डालती हैं CCS यूनिवर्सिटी, तो वो डाल देगी, कोई दिक्कत नहीं है। आठ नौ तक आप वेट कर लो, ज़्यादा दूर सेंटर नहीं होगा, पास आसपास ही सेंटर होगा आपका, तो नौ को भी डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद इसमें है form status verified at, at college, जिसका Admit Card नहीं दिखा रहा है वो चीज़ एक बात का ध्यान रखें, जिसका ऐसे बच्चे होंगे जिनका फर्स्ट ईयर है उनका भी Admit Card नहीं आ रहा होगा, तो ऐसे बच्चे ध्यान रखें कि अपना स्टेटस चेक करें कि आपका स्टेटस सही है, पेड है, फॉर्म और कॉलेज में वेरीफाई हो गया या नहीं। उसके लिए website पे ही जाओगे, चेक your form status नाम का आइकन है, इस पर टच करना। इस पर जाते ही आपसे फॉर्म नंबर पूछेगा, उस फॉर्म नंबर को आपको डालने के बाद तो यहाँ पे आपको दिखा देगा कि आपका यूजी मेंस प्राइवेट है, बीए सेकेंड ईयर का, ये कॉलेज में आपने फॉर्म जमा करा है, फीस आपकी पेड है और वेरिफिकेशन स्टेटस है वेरीफाइड, आपका रिसीव हो चुका है कॉलेज पे और ये वेरीफाइड है। ये ज़रूरी होना चाहिए। अगर ये है आपका वेरीफाई है तो कोई दिक्कत नहीं है, अपने आप Admit Card आ जाएगा और जब सब क्या जाएंगे तब भी हम एक वीडियो से आपको सूचित कर देंगे, ठीक है। तो यही अपडेट थी भाई, बाकी सबका Admit Card धीरे धीरे आ जाएगा। और अगर हमारी ओपिनियन मांगोगे कि आप पूछोगे हमसे कमेंट में कि भाई आपको क्या लगता है पेपर होंगे या नहीं होंगे, तो भाई फ़िलहाल फिफ्टी फिफ्टी चांस है, बाकी कुछ कह नहीं सकते हैं कि क्या होगा। देखो आने वाले टाइम में आप भी नहीं बता सकते कि तीन दिन में क्या होने वाला है और ना हम बता सकते कि तीन दिन में क्या स्थिति होने वाली है, ठीक है। तो पिछले अगर हम चौबीस घंटे की बात करें, ये कल की मैं अपडेट बता रहा हूँ, तो एक लाख प्लस थे कोरोना वायरस की अपडेट जो थी, एक लाख प्लस थे। और आने वाले टाइम में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है ना आप जानते ना हम जानते हैं, और बाकी तो पता चल जाएगा। आठ तारीख दस तारीख से पेपर स्टार्ट है, आठ तारीख से जो है होगा आपका डिसीज़न आ जाएगा वहाँ से मीटिंग वगैरह होने के बाद कि किस तरीके से क्या प्रबंध हैं, जो एग्ज़ाम के क्या प्रबंध रखे गए हैं, तो तब जाके सब कुछ क्लियर होगा, ठीक है ना। तो नौ तारीख तक आपका Admit Card आ जाएंगे। अगर Admit Card किसी का नहीं आया है तो जाके एक बार फॉर्म स्टेटस ज़रूर चेक कर ले कि कोई परेशानी तो नहीं है। और कोई भी सवाल हो अपना Telegram Group पे आ जाना, हमने website पे टेलीग्राम Telegram Group की लिंक लगा दी जिससे आपको परेशानी ना हो, आप ना पूछें। यहाँ पे टेलीग्राम लिंक के ऊपर जब आप टैप करोगे, अगर आपके पास टेलीग्राम होगा फ़ोन में, ऑटोमेटिक आप वहाँ पे चले जाओगे ग्रुप में, वहाँ पे ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। वहाँ पे क्योंकि बच्चे हैं जिनके Admit Card आ गए हैं नहीं आए हैं, वहाँ पे सबसे पहले अपडेट मिल जाती है, ठीक है ना। हालांकि हमें भी वहीं से पता चला था कि Admit Card आ गए हैं, तभी हमने तुरंत चेक करा। चेक करने के बाद हमने जो आसपास की वीडियो सर्च करी यूट्यूब पे, वहाँ से हमने बच्चों के कमेंट के सवाल उठाए, उन सवालों की हमने वीडियो ये बना रहे हैं, ठीक है ना। बस ये है, कोई भी दिक्कत ना आए। कोई भी दिक्कत है, अगर कुछ किसी को कुछ भी दिक्कत आ रही है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके उसको रिप्लाई करने की। Telegram Group जो है ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहेगी, ठीक है।